Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूँ। तो देखिए, आपके आगामी उत्तराखंड के सभी एग्जाम के रिगार्डिंग आप सभी को Study with Aim के द्वारा प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। ये प्रैक्टिस सेट आपको अल्टरनेट डेज पर रात को आठ बजे प्रोवाइड कराया जाता है और अभी तक आपको पंद्रह प्रैक्टिस सेट ऑलरेडी प्रोवाइड करा दिए गए हैं। आज ये सोलहवां प्रैक्टिस सेट है, तो जिन लोगों ने पुराने प्रैक्टिस सेट नहीं देखे हैं, Study with Aim पर प्लेलिस्ट अपडेट कर दी गई है, तो वहाँ पे आप विजिट करके अब तक के सारे प्रैक्टिस सेट को एक साथ देख सकते हैं। और आज के इस प्रैक्टिस सेट में टोटल हंड्रेड क्वेश्चन रखे गए हैं, यानी कि इस प्रैक्टिस सेट में बीस क्वेश्चन हिंदी के, इसके अलावा जीके जीएस, कंप्यूटर और उत्तराखंड के क्वेश्चन मेंशन किए गए हैं। जिस पैटर्न पर आपका आगामी क्वेश्चन पेपर आयोग के द्वारा बनाया जाएगा, उसी पैटर्न पर ये प्रैक्टिस सेट हमारे द्वारा बनाया गया है। तो काफ़ी महत्वपूर्ण ये प्रैक्टिस सेट बन जाता है आपके आगामी Uttarakhand Police, patwari, लेखपाल, forest guard व अन्य एक दिवसीय सभी परीक्षाओं हेतु। तो आप सभी लोग हमारे इस प्रैक्टिस सेट में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहें। तो चलिए आज के इस प्रैक्टिस सेट को हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें, ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। ये भी Study with Aim के नाम से ही बना हुआ है और टेलीग्राम चैनल पर रात को आठ बजे क्विज़ का भी आयोजन किया जाता है। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपको क्विज़ के रूप में दिए जा रहे हैं, तो आप क्विज ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज के इस प्रैक्टिस सेट को हम सॉल्व करते हैं और इस सेशन का पहला क्वेश्चन है, संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी, यह भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो देखिए अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस, अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस में वर्णित है कि संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी, यानी कि ऑप्शन बी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखें, कर, बैठ, चल आदि धातु प्रकार हैं। तो देखिए कर, बैठ, चल आदि मूल धातु हैं, ये ध्यान रखेंगे, ये सभी हैं मूल धातु और इनमें ना प्रत्यय, ध्यान दीजिएगा, इन मूल धातुओं में ना प्रत्यय जोड़कर क्या बनाई जाती है, क्रिया बनाई जाती है, जैसे कि करना, बैठना, चलना, तो ये आपके हो जाएंगी क्रियाएं और ना प्रत्यय जोड़कर क्रियाएं हो जाएंगी। अगर ऐसे ही अगर लिखते हैं आप तो ये हैं मूल धातुएं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, औलाद किस भाषा का शब्द है? तो देखिए औलाद जो है ये अरबी भाषा का शब्द है, ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अतिधन उक्ति की संधि करने पर शब्द बनेगा। देखिए अतिधन उक्ति की संधि करने पर अत्युक्ति शब्द बनेगा, यानी कि ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। और आपसे ये भी पूछा जा सकता है, बताएँ ये किस संधि का उदाहरण है। तो देखिए अति धन उक्ति ये किस संधि का, यण संधि का उदाहरण है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, परशुराम शब्द का पर्यायवाची नहीं है। तो देखिए परशुराम शब्द का पर्यायवाची नहीं है इनमें से शिव प्रिय, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से पद में तत्पुरुष समास नहीं है। तो देखिए कौन से पद में तत्पुरुष समास नहीं है ये बताना है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा पदगत। आपके सिलेबस में समास नहीं है, एक आध क्वेश्चन ऐड हुए हैं, उन्हें माइंड मत कीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, तत्सम शब्द चुने। तो इनमें से तत्सम शब्द चुनना है तो कौन सा शब्द हो जाएगा तत्सम शब्द? भविष्य। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अगला क्वेश्चन है खटोला में कौन सा प्रत्यय है। अब बताइए प्रत्यय जो होते हैं ये शब्दों के एंड में लगते हैं, तो बताएँ खटोला में कौन सा प्रत्यय होगा, ला होगा, उला होगा, ओला होगा या फिर औला होगा। तो जिन लोगों को आंसर आ रहा है अपना राइट आंसर लगाएँ आप सभी लोग भी। तो खटोला में प्रत्यय होगा ओला प्रत्यय, ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जो क्रिया कर्म का बोध नहीं कराती उसे कहते हैं। तो देखिए जो क्रिया कर्म का बोध नहीं कराती है उसे क्या कहते हैं, उसे कहा जाता है अकर्मक क्रिया। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखें, सर्वनाम का प्रकार नहीं है। तो देखिए इनमें से सर्वनाम का प्रकार नहीं है, कौन सा प्रकार नहीं है? गुणवाचक। गुणवाचक जो है ये सर्वनाम का प्रकार नहीं है। गुणवाचक जो है ये किसका प्रकार है? ये विशेषण का एक प्रकार है, ये आपको याद रखना है। विशेषण का प्रकार है गुणवाचक, सर्वना-, सर्वनाम का नहीं है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित छह वाक्यांशों में प्रथम व अंतिम निश्चित हैं, शेष को उचित क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो देखिए यहाँ पे आपको छह वाक्यांश दिए हुए हैं, पहला और जो आखिरी वाला होगा वो निश्चित होंगे, यानी कि कांस्टेंट रहेंगे, उनको जैसे लिखे हैं वैसे ही यूज़ करना है और बाकी जो बचे उनको उचित क्रम में व्यवस्थित करना है। तो पहला जो आपका सेंटेंस बन जाएगा वो क्या बनेगा, फोटो के साथ प्रतियोगी फोटोग्राफर। फिर उसके बाद आएगा आपका इस आशय का प्रमाण पत्र अवश्य। फिर आपका क्या आ जाएगा, इसके बाद आएगा आपका संलग्न करें, संलग्न करें कि उसने फोटो खींचे। और फिर आएगा आपका व के बाद कौन सा आ जाएगा? व के बाद आएगा आपका य वाला, यानी कि य आपका पहले बाद आपका व के बाद ये आ गया। देखिए व्यक्ति की अनुमति प्राप्त कर ली और उसके बाद आपका, उसके बाद आएगा क्या? इस विषय में प्रकाशक होने वाले नुकसान और एंड में आ जाएगा हानि के लिए वह स्वयं जिम्मेदार होगा। तो इसको व्यवस्थित करते हैं अगर, तो कैसे हो जाएगा व्यवस्थित? जैसे आपके सी में किया गया है, र, व, य और ल। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, विभाषा किसे कहते हैं? तो देखिए विभाषा की यहाँ पे बात हो रही है, तो विभाषा किसे कहेंगे बताएँ? विभाषा कहा जाता है हिंदी क्षेत्र की प्रमुख बोलियों को। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। हिंदी क्षेत्र की प्रमुख बोलियों को क्या कहा जाता है? विभाषा कहते हैं, जैसे कि ब्रज भाषा और अवधि, ये सभी आपके क्या हो जाएंगे? विभाषा हो जाएंगे, ये याद रखें। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भक्ति रस का स्थायी भाव है। तो देखिए भक्ति रस का स्थायी भाव बताना है, तो भक्ति रस जो होता है इसका स्थायी भाव होता है भगवत प्रेम। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कौन सा विलोम युग्म गलत है? तो देखिए यहाँ पे गलत विलोम युग्म कौन सा है? मित व्ययी, अल्प व्ययी। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। सही विलोम क्या हो जाएगा? मित व्ययी, अपव्ययी, अल्प नहीं अपव्ययी होगा, अपव्ययी, तो अल्प की जगह अपव्ययी होना चाहिए। तो ये आपका गलत युग्म हो गया है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ब्यूरोक्रेसी का समानार्थक हिंदी शब्द है। तो देखिए यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? अधिकारी तंत्र। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस वाक्य में विराम चिन्ह संबंधी विसंगति है? तो देखिए किस वाक्य में विराम चिन्ह संबंधी विसंगति है ये बताना है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला छायावाद के प्रमुख कवि थे। तो देखिए सूर्यकांत त्रिपाठी निराला छायावाद के प्रमुख कवि थे। वाक्य में जो उद्धरण चिन्ह यानी कि आपको डबल इन्वर्टेड कॉमा जो दिया है, तो उद्धरण चिन्ह संबंधी विसंगति है, तो ये याद रखेंगे। डबल डबल इन्वर्टेड जो कॉमा लगा है इसमें क्या है? इसमें विसंगति है। इसका तो जो आपके उपनाम दिए होते हैं ना किसी भी लेखकों के या फिर किसी भी व्यक्तियों के जो उपनाम दिए होते हैं, तो उपनाम में हमेशा याद रखिएगा इखरा, यानी कि डबल इन्वर्टेड कॉमा नहीं लगेगा इसमें, इसमें लगेगा सिंगल इन्वर्टेड कॉमा। ये आपको याद रखना है, यहाँ पे डबल नहीं लगना चाहिए था, यहाँ पे सिंगल कॉमा ही लगना चाहिए था। तो ये आपका हो गया विसंगति, विराम चिन्ह संबंधी विसंगति इसको कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, स्वर संधि से निर्मित शब्द नहीं है। तो देखिए स्वर संधि से निर्मित कौन सा शब्द नहीं है, अब बताएँ जिन लोगों को आंसर आ रहा है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा उत्थान। स्वर संधि से निर्मित शब्द नहीं है आपका उत्थान। उत्थान, उत धन थान, इसका संधि विच्छेद करेंगे तो क्या हो जाएगा, उत धन थान। स्वर, ये शब्द स्वर संधि से निर्मित शब्द नहीं है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा समास भगवान श्री कृष्ण को संबोधित करने हेतु प्रयुक्त नहीं किया जाता? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी त्रिलोचन। अगला क्वेश्चन देखें, किस वाक्य में हेतु हेतु मत भूतकाल का प्रयोग हुआ है? तो देखिए यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, किस वाक्य में हेतु हेतु मत भूतकाल का प्रयोग हुआ है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सावधानी बरत बरतते तो दुर्घटना न होती। इस वाक्य में हेतु हेतु मत भूतकाल का प्रयोग हुआ है। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द अशुद्ध है? तो वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द हो जाएगा इसमें चतुर्णी। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। और चतुर से चतुराई या चतुरता होगा, ये याद रखेंगे। शुद्ध क्या हो जाएगा, चतुराई या फिर चतुरता। अगला क्वेश्चन देखेंगे, चांदपुर गढ़ी कहाँ स्थित है? तो देखिए चांदपुर गढ़ी की बात करें तो ये कहाँ पर स्थित है, ये है आपके चमोली में। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। उत्तराखंड के चमोली जिले में, चमोली जिले के कर्णप्रयाग और गैरसैंण के बीच में स्थित स्थान को चांदपुर गढ़ी के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड में भारतीय पशु चिकित्सा एवं अनुसंधान संस्थान स्थित है। तो उत्तराखंड में भारतीय पशु चिकित्सा एवं अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? मुक्तेश्वर में स्थित है। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। और जिला पूछ लिया जाए तो आपका कौन सा जिला हो जाएगा? नैनीताल जिला। नैनीताल में स्थित है आपका मुक्तेश्वर। तो यहीं पे भारतीय पशु चिकित्सा एवं अनुसंधान संस्थान स्थित है। और सर्वप्रथम डॉक्टर एल्फ्रेड लिंगार्ड के प्रयासों से वर्ष अठारह सौ तिरानवे में इसे इंपीरियल बैक्टीरियोलॉजिकल लेबोरेटरी के नाम से इंपीरियल बैक्टीरियोलॉजिकल लेबोरेटरी के नाम से स्थापित किया गया था। और वर्ष 1925 ईस्वी में इसका नाम imperial institute of veterinary research और आज़ादी के बाद यानी कि वर्तमान में नाम इसका क्या रखा गया है, भारतीय पशु चिकित्सा एवं अनुसंधान संस्थान रखा गया है। और इसी सेंटर में मुर्गियों के रानीखेत नामक रोग के टीके का आविष्कार भी किया गया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कुमाऊं की चित्रकला के लेखक हैं। देखिए, कुमाऊं की चित्रकला के लेखक हैं doctor Yashodhar Mathpal. Option D यहाँ पे आपका राइट आंसर है। देखिए, कुमाऊं की चित्रकला के लेखक हैं डॉक्टर यशोधर मठपाल और वर्ष 2006 में इन्हें भारत सरकार ने किस अवार्ड से सम्मानित किया था? पद्म श्री अवार्ड से इन्हें सम्मानित किया गया था भारत सरकार के द्वारा वर्ष 2006 में। डॉक्टर यशोधर मठपाल की अन्य कृतियों की अगर हम बात करते हैं तो कुमाऊं हिमालय में rock art, Kumaon painting, Kumaon Himalaya में रॉक आर्ट और कुमाऊं पेंटिंग, ये भी इनकी ही पुस्तकें हैं चित्रकला से रिलेटेड, तो ये भी आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखें, डॉक्टर आर एस टोलिया ने डैश किताब लिखी है। तो डॉक्टर आर एस टोलिया जो है इन्होंने कौन सी किताब लिखी है? ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल, यानी कि ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। डॉक्टर आर एस टोलिया द्वारा लिखित प्रसिद्ध पुस्तक ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड विधानसभा में अन्य पिछड़े वर्ग के लिए कितने सीटें आरक्षित हैं? तो देखिए, उत्तराखंड विधानसभा में अन्य पिछड़े वर्ग के लिए कितनी सीटें आरक्षित की गई हैं? अन्य पिछड़े वर्ग के लिए कोई भी सीट आरक्षित नहीं है विधानसभा में, ये आपको याद रखना है। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखें, किन नदियों को सास बहू के नाम से जाना जाता है? तो देखिए, सास बहू के नाम से जाना जाता है भागीरथी और अलकनंदा नदी को। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। और देवप्रयाग में इनके संगम को सास बहू मिलन भी कहा जाता है और इसी संगम स्थल के बाद इस नदी को पहली बार गंगा के नाम से जाना जाता है। जहाँ पे भागीरथी और अलकनंदा का मिलन होगा तो यहीं से आगे ये गंगा के नाम से जानी जाती है ये नदी। और गढ़वाल क्षेत्र में मान्यता भागीरथी नदी के को सास गढ़वाल क्षेत्र में मान्यता है कि भागीरथी नदी को सास तथा अलकनंदा नदी को बहू कहा जाता है। ये ध्यान रखेंगे, ये मान्यता है यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखें, उत्तराखंड में भूमि मापन में कौन सा मात्रक प्रयोग में लाया जाता है? तो देखिए, उत्तराखंड राज्य में भूमि मापन में कौन सा मात्रक प्रयोग में लाया जाता है? ये है नाली और मुट्ठी, दोनों ही लाए जाते हैं। तो ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ए और बी। उत्तराखंड में भूमि मापन में इस्तेमाल होने वाली परंपरागत इकाइयाँ नाली और मुट्ठी हैं। एक नाली, ध्यान दीजिएगा, एक नाली बराबर कितना होता है? सोलह मुट्ठी। ये ध्यान रखेंगे, सोलह मुट्ठी क्या है? ये बीज की मात्रा होती है। तो एक नाली बराबर सोलह मुट्ठी होता है और सोलह मुट्ठी बीज को जितनी भूमि में बोया जा सके उतनी भूमि को एक नाली माना जाता है उत्तराखंड राज्य में, ये याद रखें। अगला क्वेश्चन देखें, प्रसिद्ध गौचर मेला कब प्रारंभ हुआ था? प्रसिद्ध गौचर मेला प्रारंभ हुआ था, कब हुआ था? इनमें से कोई नहीं, आपका ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए, चमोली जनपद के अंतर्गत गौचर मेले का आयोजन किया जाता है और गौचर मेला प्रतिवर्ष 14 नवंबर को, 14 नवंबर से एक सप्ताह के लिए इस मेले का आयोजन किया जाता है और यह मेला वर्ष 1943 में आरंभ किया गया था। तो यहाँ पे आपका वर्ष उन्नीस दिया नहीं है तो आपका इनमें से कोई नहीं करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, तीलू रौतेली की मूर्ति कहाँ स्थापित है? तो देखिए, तीलू रौतेली की जो मूर्ति है ये कहाँ पर स्थापित की गई है? बीरों खाल में स्थापित की गई है। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तराखंड की वीरांगना है तीलू रौतेली, तो इनकी स्मृति में उनके शहीद स्थल कांडा मल्ला बीरो खाल में उनकी प्रतिमा स्थापित है। और तीलू रौतेली के बचपन का नाम पूछा जा सकता है, तो इनके बचपन का नाम क्या था? तिलोत्तमा देवी। ये ध्यान रखेंगे, तिलोत्तमा देवी इनके बचपन का नाम था और इन्हें गढ़वाल की झांसी की रानी के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सहस्त्र धारा काष्ठ स्थलीकृत किसके निकट स्थित है? तो देखिए, सहस्त्र धारा काष्ठ स्थलाकृति ये किसके निकट है? ये निकट हो जाएगा देहरादून के। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। देखिए, सहस्त्र धारा काष्ठ स्थलाकृति उत्तराखंड राज्य में देहरादून के निकट स्थित है। चूना पत्थर प्रधान क्षेत्रों में जल के भूमिगत रिसाव से निर्मित आकृतियां काष्ठ स्थलाकृतियां कहलाती हैं। आपको ये भी पता रहना चाहिए कि काष्ठ स्थलाकृतियां क्या कहला, किसे कहा जाता है। तो चूना पत्थर प्रधान क्षेत्रों में जहाँ पर बहुत सारा चूना पत्थर पाया जाता है, तो जहाँ पर इन्हें कहा जाता है चूना पत्थर प्रधान। चूना पत्थर प्रधान क्षेत्रों में जल के भूमिगत रिसाव से निर्मित आकृतियां जो होती हैं उनको काष्ठ स्थलाकृतियां कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड के किस जनपद में कंडाली उत्सव यानी त्यौहार मनाया जाता है? तो कंडाली उत्सव कहाँ पर मनाया जाता है? पिथौरागढ़ में मनाया जाता है कंडाली नामक उत्सव, तो ये ध्यान रखेंगे। जनजातियों द्वारा मनाया जाने वाला ये उत्सव है पिथौरागढ़ जिले में। और पिथौरागढ़ जिले के चौंदास क्षेत्र में एक फूल कंडाली जो है प्रत्येक 12 वर्ष में एक बार खिलता है और यह उत्सव अगस्त से अक्टूबर के मध्य मनाया जाता है। तो कंडाली किसे कहते हैं ये भी आपको याद रखना है। और इसके अलावा पिथौरागढ़ में कौन सा उत्सव मनाया जाता है ये आप कमेंट करके बताएं जल्दी से कमेंट सेक्शन में। अगला क्वेश्चन देखें, उत्तराखंड में किस स्थान में रंग संस्कृति जुड़ी हुई है? किस स्थान से जुड़ी हुई है रंग संस्कृति, ये बताना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। तो देखिए, रंग संस्कृति जो है ये किस स्थान से जुड़ी हुई है? दारमा घाटी से जुड़ी हुई है। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखें, रूपकुंड को किस अन्य नाम से जाना जाता है? रूपकुंड को किस अन्य नाम से बताइए जाना जाता है? इंपॉर्टेंट है और रूपकुंड अच्छे से पढ़ लीजिएगा, यहाँ से क्वेश्चन पूछा ही जा रहा है आयोग के द्वारा। आप देख सकते हैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर काफ़ी सारे सॉल्व करा दिए गए हैं, तो रूपकुंड से अक्सर क्वेश्चन बन रहे हैं, तो इसको आप अच्छे से पढ़ लीजिए। रूपकुंड के बारे में जितनी भी डिटेल है बहुत अच्छे से निकाल के आप पढ़ लीजिएगा। तो देखिए, रूपकुंड को किस अन्य नाम से जाना जाता है ये बताना है यहाँ पे। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका रहस्य ताल। रूपकुंड को रहस्य ताल के नाम से भी जाना जाता है और ये किस जिले में स्थित है? रूपकुंड चमोली जिले में। चमोली जिले में बेदनी बुग्याल के निकट स्थित है रूपकुंड। और रूपकुंड के आसपास बड़ी संख्या में मिले नर कंकाल की वजह से इसे कंकाली ताल भी कहा जाता है। ये ध्यान रखेंगे, इसी ताल को रूपकुंड को कंकाली ताल भी कहा जाता है। चलिए अगला देखेंगे, उत्तराखंड में खाद्य सुरक्षा योजना किस नेता की जयंती पर शुरू की गई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उत्तराखंड में खाद्य सुरक्षा योजना ये किस नेता की? राजीव गांधी की जयंती पर शुरू की गई। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, देवी धुरा मेला कहाँ लगता है? देखिए देवी धुरा लगता है, देवी धुरा मेला कहाँ पर? चंपावत जिले में। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। देवी धुरा मेला चंपावत जिले में माँ बाराही, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे माँ बाराही का मंदिर है देवी धुरा में, तो यहीं पर इस मेले का आयोजन होता है। तो बाराही देवी मंदिर में प्रतिवर्ष श्रावण मास यानी रक्षाबंधन के अवसर पर यह मेला लगता है। कहाँ पर? देवीधुरा चंपावत में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ट्रेल पास कहाँ स्थित है? देखिए ट्रेल पास जो है ये आपके कहाँ पर स्थित है? बागेश्वर पिथौरागढ़ के बीच स्थित है ट्रेल पास दर्रा। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। और ट्रेल पास 5312 मीटर की ऊंचाई पर बागेश्वर पिथौरागढ़ जिले में स्थित पर्वतीय दर्रा है और यह नंदा और नंदा कोट चोटियों के बीच में स्थित है। और वर्ष 1830 ईस्वी में सर्वप्रथम G W Traill Kumaon division के ब्रिटिश डिप्टी कमिश्नर थे डी जी डब्ल्यू ट्रेल। तो ये ट्रेल जो है इस दर्रे पर पहुँचे थे, तो इन्हीं के नाम पर इसे ट्रेल पास दर्रा कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सा ग्लेशियर रुद्रप्रयाग जनपद में स्थित है? तो देखिए रुद्रप्रयाग जनपद में स्थित ग्लेशियर बताना है, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा चौराबाड़ी। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। चौराबाड़ी ग्लेशियर रुद्रप्रयाग जिले में अवस्थित है और यह केदारनाथ मंदिर से लगभग तीन किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। रुद्रप्रयाग जिले में ही अलकनंदा व मंदाकिनी नदियों का संगम होता है, ये भी आपको याद रखना है। और चौराबाड़ी ग्लेशियर से किस नदी का उद्गम हुआ है, जल्दी से कमेंट करके बताएं आप सभी लोग। अगला क्वेश्चन देखेंगे, चारण नाम से निम्नलिखित में से किन्हें जाना जाता है? देखिए चारण उपनाम से जाने जाते हैं, कौन जाने जाते हैं? शिव प्रसाद डबराल। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। उत्तराखंड के प्रसिद्ध इतिहासकार हैं शिव प्रसाद डबराल, जिन्हें चारण के नाम से भी जाना जाता है। और इनकी प्रमुख रचनाएं कौन-कौन सी हैं? देखिए उत्तराखंड का इतिहास बारह भागों में लिखा है इन्होंने, शिव प्रसाद डबराल ने। इसके अलावा गोरा बादल, गढ़वाली मेघदूत, अतीत अतीत स्मृति, सतीरमा, ये सभी इनके प्रमुख रचनाएँ हैं जो कि पूछी जा सकती हैं आप लोगों से आयोग के द्वारा, तो आप इन्हें ध्यान रख लीजिए। और घुमक्कड़ी शौक के कारण इनको क्या कहा जाता है? चारण कहा जाता है। इनका ये घुमक्कड़ी शौक वाले व्यक्ति थे, इसलिए इन्हें चारण कहा जाता है और इन्हें इनसाइक्लोपीडिया ऑफ उत्तराखंड भी कहा जाता है। इनसाइक्लोपीडिया ऑफ उत्तराखंड किस लेखक को कहा जाता है बताइए, पूछा जा सकता है, तो आपको याद रखना है शिव प्रसाद डबराल। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड प्रशासनिक अकादमी कहाँ स्थित है? तो देखिए उत्तराखंड प्रशासनिक अकादमी जो है ये कहाँ पर है? नैनीताल में स्थित है। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। और इसकी स्थापना कब की गई? तो देखिए उत्तराखंड प्रशासनिक अकादमी की जो स्थापना है ये वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में कहाँ पर की गई? इलाहाबाद में की गई थी। और वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में इसे नैनीताल स्थापित किया गया, स्थानांतरित किया गया नैनीताल में, और ये याद रखेंगे। और वर्तमान में इसका नाम डॉक्टर रघुनंदन सिंह टोलिया उत्तराखंड प्रशासन अकादमी नैनीताल है, ये भी आपको याद रखना है वर्तमान में क्या नाम है इसका। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पिंडारी ग्लेशियर उत्तराखंड के किस जनपद में है? देखिए पिंडारी जो ग्लेशियर है आपके, ये कहाँ पर स्थित है? ये है बागेश्वर जनपद में। और पिंडारी ग्लेशियर से किस नदी का उद्गम हुआ है? पिंडर नदी। पिंडर नदी जो अलकनंदा की सहायक नदी है ना, पिंडर नदी, तो यहीं से निकली हुई है ये पिंडारी ग्लेशियर। बागेश्वर जनपद में ये स्थित है। और उत्तराखंड राज्य का दूसरा बड़ा ग्लेशियर कौन सा है, जल्दी से कमेंट करके बताएँ आप सभी लोग। तो यही जो है ये राज्य का दूसरा बड़ा ग्लेशियर भी है पिंडारी ग्लेशियर। और पिंडारी जो ग्लेशियर है ये बागेश्वर, पिथौरागढ़ और चमोली जिलों में फैला हुआ है। ये ध्यान रखेंगे तीन जिलों में ये फैला हुआ है जो कि 30 किलोमीटर तक फैला है, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा देखिए कफनी ग्लेशियर, सुखराम ग्लेशियर और सुंदर ढूंगी, ये सभी ग्लेशियर भी आपके कहाँ पर स्थित हैं? बागेश्वर में ही स्थित हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखें, माप तौल हेतु धूली पाथा चलाने का श्रेय जाता है। तो देखिए माप तौल हेतु धूली पाथा चलाने का जो श्रेय है ये किसे जाता है ये बताना है। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा अजय पाल को। माप तौल हेतु धूली पाथा चलाने का श्रेय जाता है अजय पाल को। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे, पिथौरागढ़ जिले की स्थापना कब हुई थी? देखिए ये क्वेश्चन भी पूछा गया है आयोग के द्वारा। तो पिथौरागढ़ जिले की स्थापना कब हुई याद रख लीजिए। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा देखिए 24 फरवरी 1960। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है।
अल्मोड़ा के भारत तिब्बत नेपाल बॉर्डर वाले काप्ती खंड को अलग करके 24 फरवरी 1960 को पिथौरागढ़ ज़िले की स्थापना की गई थी और इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? पिथौरागढ़ शहर में ही स्थित है। पिथौरागढ़ शहर में इसका हेडक्वार्टर है और पिथौरागढ़ को छोटा कश्मीर भी कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तरांचल वर्तमान उत्तराखंड के प्रथम निर्वाचित विधानसभा के अध्यक्ष थे। तो देखिए उत्तरांचल की प्रथम निर्वाचित विधानसभा के अध्यक्ष बताने हैं तो यशपाल आर्य इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। उत्तराखंड राज्य में प्रथम विधानसभा चुनाव 14 फरवरी दो दो हज़ार दो को हुए थे और 2 मार्च 2002 को कांग्रेस के सांसद नारायण दत्त तिवारी ने राज्य की प्रथम निर्वाचित सरकार के मुख्य मंत्री मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी। तो वहीं प्रथम निर्वाचित विधानसभा का अध्यक्ष यशपाल आर्य को बनाया गया था। ये याद रखेंगे, वहीं पर प्रथम निर्वाचित विधानसभा का अध्यक्ष किसको बनाया गया था? यशपाल आर्य को बनाया गया था। अंतरिम विधानसभा के अध्यक्ष कौन बनाए गए थे? जल्दी से कमेंट कीजिए। अगला क्वेश्चन देखें, निम्न में से धौलीनाग मंदिर किस ज़िले में स्थित है? देखिए धौलीनाग मंदिर स्थित है आपके कहाँ पर? बागेश्वर में। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अल्मोड़ा में जेल का निर्माण कब किया गया था? देखिए अल्मोड़ा में जेल का निर्माण किया गया था, कब किया गया था? वर्ष 1816 में किया गया था। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अनुसूचित जातियों के लिए लोकसभा में कितनी सीटें आरक्षित हैं? तो देखिए अनुसूचित जनजातियों के लिए लोकसभा में जो सीटें आरक्षित की गई हैं, इन सीटों की संख्या है सैंतालीस। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए भारतीय संविधान के अनुच्छेद 330 के अकॉर्डिंग लोकसभा में अनुसूचित जातियों के लिए 543 निर्वाचित सीटों में से चौरासी जो सीटें हैं, 84 सीटें तथा अनुसूचित जनजाति के लिए निर्वाचित सीटों में से चौरासी सीटें तथा अनुसूचित जनजातियों के लिए कितने सीटें? सैंतालीस सीटें आरक्षित की गई हैं। तो ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 330 के अनुसार लोकसभा में अनुसूचित जातियों के लिए 543 निर्वाचित सीटों में से कितने अनुसूचित जातियों के लिए कितने? चौरासी सीटें, जबकि अनुसूचित जनजातियों के लिए सैंतालीस सीटें आरक्षित की गई हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मौर्य वंश की स्थापना मगध में हुई थी, जो वर्तमान में डैश के नाम से जाना जाता है। मौर्य राजवंश की स्थापना कहाँ पर हुई? मगध में हुई। ये क्वेश्चन आपका यहीं से बन जाता है। तो वर्तमान में इसका नाम क्या है ये बताना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बिहार। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। मौर्य राजवंश की स्थापना मगध में हुई थी, जो वर्तमान बिहार का गंगा का दक्षिणी भाग है, जिसमें मूल रूप से पटना, गया, नालंदा, नवादा और औरंगाबाद के क्षेत्र स्थित हैं। मगध साम्राज्य का केंद्र बिंदु राजगृह, ये ध्यान रखेंगे इसका केंद्र जो बिंदु था वो कहाँ पे था? राजगृह और पाटलिपुत्र। राजगृह और पाटलिपुत्र इनके केंद्र बिंदु थे और इस राजवंश की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने नंद वंश के अंतिम शासक धनानंद का शासन समाप्त करके की थी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वायसराय के कार्यकारिणी परिषद में नियुक्त पहले भारतीय कौन थे? तो देखिए वायसराय की कार्यकारिणी परिषद में नियुक्त पहले भारतीय बताने हैं, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए वायसराय की कार्यकारिणी परिषद में नियुक्त पहले भारतीय थे ये सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा और ये बंगाल के एडवोकेट जनरल थे। प्रथम विश्व युद्ध के बाद इनको लॉर्ड की उपाधि दी गई थी। ध्यान दीजिएगा, इन्हें लॉर्ड की उपाधि कब दी गई थी? प्रथम विश्व युद्ध के बाद। और under secretary of state for India के पद पर इन्हें नियुक्त कर दिया गया था। और वर्ष 1920 की अगर हम बात करते हैं तो वर्ष बाद में वर्ष 1920 में लॉर्ड सिन्हा बिहार तथा उड़ीसा के गवर्नर जनरल भी नियुक्त किए गए, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, गुलाब सोना मिश्र धातु में सोने के अलावा अन्य कौन सी धातु शामिल है? तो देखिए गुलाब सोना मिश्र धातु में सोने के अलावा कौन सी धातु शामिल की गई है? तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा तांबा, ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शक्ति की भौतिक मात्रा की बीमा है, तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, देखिए ऑलमोस्ट 50 क्वेश्चन आपके सॉल्व हो चुके हैं, तो सेशन को जल्दी से शेयर कर दीजिए। जिन लोगों ने नहीं किया है, आपको आज का ये सेशन पसंद आ रहा है तो लाइक कर लीजिए, और जिन लोगों ने अभी भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है Study with Aim को, तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण और इंटरेस्टिंग आपको यहाँ पे क्लासेस मिल रही हैं Study with Aim के द्वारा, और आप सभी लोग एक दिन में थाउजेंड व्यू लेके आते हैं तो इसका जो पीडीएफ है, इसकी पीडीएफ वो भी मैं टेलीग्राम ग्रुप पर आपसे अपने टीम से कहकर प्रोवाइड करवा दूंगी। तो आप सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए सेशन को। बहुत कम रीच आ रही है, आप लोगों पे ही डिपेंड है कि आपको इसकी पीडीएफ चाहिए या नहीं चाहिए। अगर 500 लाइक और 1000 व्यू लगभग आते हैं तो आप सभी को इसका इसकी जो पीडीएफ है वो भी टेलीग्राम ग्रुप पर मैं प्रोवाइड करवा दूंगी। तो जल्दी से आप सभी लोग चैनल को शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें और आपको जल्दी से ये पीडीएफ मिल जाए।
तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य में रबड़ का सर्वाधिक उत्पादन होता है? देखिए शाम पाँच बजे वाली क्लास नहीं देखी आप लोगों ने तो जल्दी से देख लीजिए, हिंदी की स्पेशल क्लास है वो, तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्लास है आपके आगामी सभी एग्जाम्स के लिए, तो स्पेशली हिंदी की है तो देख लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास है। तो भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य में रबड़ का सर्वाधिक उत्पादन होता है ये बताना है। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? केरल राज्य। केरल में सबसे ज़्यादा रबड़ का उत्पादन किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बंदरपूंछ स्थित है। तो देखिए बंदरपूंछ कहाँ स्थित है? बंदरपूंछ ग्लेशियर का नाम है, ये याद रखेंगे। तो ये कहाँ पर? उत्तरकाशी जिले में स्थित है। बंदरपूंछ ग्लेशियर उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में बंदरपूंछ पर्वत पर स्थित है। और इसकी लंबाई की बात करें तो 15 किलोमीटर इसकी लंबाई है। और उत्तराखंड का सबसे बड़ा आपसे ग्लेशियर पूछा जाए तो कौन सा है? गंगोत्री ग्लेशियर है, ये भी आपके उत्तरकाशी में ही स्थित है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, माघ मेला डैश के दिन शुरू होता है। तो देखिए माघ मेला किस दिन शुरू होता है? मकर संक्रांति के दिन माघ मेला शुरू होता है। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। माघ मेला मा, माघ माह में मकर संक्रांति के दिन शुरू होता है। यह मेला एक सप्ताह तक चलता है तथा भारत के सभी प्रमुख तीर्थ स्थलों में यह त्यौहार मनाया जाता है। और उत्तराखंड राज्य में मकर संक्रांति पर जो त्यौहार मनाया जाता है सबसे ज़्यादा फेमस कहाँ पे है? बागेश्वर जनपद का है ना, उत्तरायणी जिसको कहा जाता है, उत्तरायणी मेला। तो यही है मकर संक्रांति का मेला, इसको माघ मेला भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे प्रमुख वस्त्र निर्माण केंद्र है? तो देखिए कौन सा सबसे प्रमुख वस्त्र निर्माण केंद्र है, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। देखिए भारत में सूती वस्त्र की प्रथम आधुनिक मिल स्वतंत्रता से पहले 1818 ईस्वी में बंगाल के फोर्ट ग्लोस्टर में प्रस्थापित किया गया था। ये ध्यान रखेंगे कहाँ पर इसकी स्थापना हुई थी, बंगाल के फोर्ट ग्लोस्टर में स्थापित किया गया था, किंतु यह असफल रही थी, सफल नहीं हो पाई यह मिल जो थी। तो इसके बाद अठारह सौ चौवन ईस्वी में मुंबई के कावसजी डाबर नाना भाई द्वारा कारखाना खोला गया था जो कि सफल रहा था। तो कहाँ पर? महाराष्ट्र में ये खोला गया था। कब खोला गया था? 1854 में, ये याद रखेंगे। मुंबई के एक व्यक्ति हैं जिनका नाम था कावसजी डाबर नाना भाई, तो इनके द्वारा यह कारखाना खोला गया था जो कि काफ़ी सफल रहा था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसान क्रेडिट कार्ड यानी केसीसी योजना किस वर्ष लागू की गई? तो देखिए किसान क्रेडिट कार्ड योजना जो है इसको लागू किया गया था वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे में। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। और credit card, Kisan credit card योजना की शुरुआत किसानों को उनकी ऋण संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे में शुरू की गई थी, इसकी इस योजना की शुरुआत की गई थी और इस योजना के अंतर्गत किसानों को एक वर्ष में कम की अवधि के लिए क्या दिया जाता है, ऋण दिया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किसे प्रोत्साहन देने के उद्देश्य से वर्ष उन्नीस सौ पचानवे में मध्याह्न योजना चलाई गई थी? तो देखिए किसको प्रोत्साहन देने के लिए यह योजना चलाई गई थी, यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा प्राथमिक शिक्षा का सार्वभौमिकरण करना। तो प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण के लिए वर्ष उन्नीस सौ पचानवे में मध्याह्न योजना चलाई गई थी। तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण को प्रोत्साहन देने के लिए सरकारी और सरकारी सहायता प्राप्त स्कूल, विशेष प्रशिक्षण केंद्रों व सर्व शिक्षा अभियान के तहत आने वाले मदरसों के प्राथमिक कक्षा के सभी विद्यार्थियों को दोपहर में दोपहर के समय दिया जाने वाला जो भोजन है इसको मध्याह्न भोजन कहा जाता था। और इस योजना की शुरुआत भारत सरकार द्वारा तत्कालीन प्रधानमंत्री पी वी नरसिम्हा राव के कार्यकाल में 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे में की गई थी। और वर्तमान में इस योजना का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है, प्रधानमंत्री पोषण मिशन कर दिया गया है। तो ये आपको याद रखना है, इसका वर्तमान में नाम क्या है ये भी ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अमीर खुसरो द्वारा रचित कविता छाप तिलक सब छीनी किस भाषा में है? तो देखिए अमीर खुसरो द्वारा रचित कविता है ये छाप तिलक सब छीनी, ये किस भाषा में रचित कविता है ये बताना है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ब्रिज भाषा में। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अमीर खुसरो द्वारा रचित कविता छाप तिलक सब छीनी ब्रिज भाषा में लिखी गई है और इस कविता को अक्सर कव्वाली की तरह गाया जाता है। और भारतीय उपमहाद्वीप के अनेक मशहूर मशहूर जो गायक हैं उन्होंने भी ये कव्वाली गाई हुई है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जीएसटी में निम्नलिखित में से किस कर यानी राज्य कर को शामिल किया गया था? तो देखिए जीएसटी कर में निम्नलिखित में से किस राज्य कर को शामिल किया गया था? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, चुंगी कर को। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। और यह एक प्रकार का राज्य कर है जो राज्य द्वारा ही लगाया और वसूला जाता है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखें, विश्व स्वास्थ्य दिवस किस दिन मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? 7 अप्रैल को मनाया जाता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ के स्थापना दिवस कब स्थापना हुई थी? डब्ल्यू एच ओ की 7 अप्रैल 1948 को स्थापना की गई थी। तो इसके स्थापना दिवस को ही विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, चंद्र कुंवर बर्तवाल का जन्म कहाँ हुआ था? चंद्र कुंवर बर्तवाल का जन्म हुआ था कहाँ पर? मालकोटी गांव में हुआ था, जो कि वर्तमान रुद्रप्रयाग जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ब्यूनस आयर्स किस देश की राजधानी है? तो देखिए ब्यूनस आयर्स जो है ये किस देश की राजधानी है ये बताना है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा अर्जेंटीना।
अर्जेंटीना बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ऐसे ही जो आपका वेनेजुला की बात करें तो वेनेजुला की राजधानी कहाँ पर है, ये भी नोट कर लीजिएगा, काराकस में वेनेजुला की राजधानी है, काराकस में। और इसके अलावा ब्राज़ील, ब्राज़ील की राजधानी कहाँ पर स्थित है? ब्राज़ीलिया में, ब्राज़ीलिया में ब्राज़ील की राजधानी है। और बोलीविया की राजधानी कहाँ पर है, ये भी नोट कर लीजिएगा, सुक्रे में है। तो किसकी राजधानी कहाँ है ये याद रखना है। तो ब्यूनस आयर्स किसकी राजधानी है? अर्जेंटीना की राजधानी है। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखें। अगला क्वेश्चन है आपका, डैश राष्ट्रीय उद्यान में सबसे अधिक एक सींग वाले गैंडे पाए जाते हैं। तो किस राष्ट्रीय उद्यान में सबसे अधिक एक सींग वाले गैंडे पाए जाते हैं? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। कहाँ पर स्थित है कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान? असम राज्य में स्थित है। और यह राष्ट्रीय उद्यान यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर सूची में शामिल भी किया गया है। और देखिए एक सींग वाले गैंडे के लिए ये सर्वाधिक प्रसिद्ध है कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, ये याद रखें। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इम्फाल किस भारतीय राज्य की राजधानी है? तो देखिए इम्फाल जो है ये किसकी राजधानी है? यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है मणिपुर की राजधानी। मणिपुर की राजधानी है इम्फाल। ऐसे ही त्रिपुरा की राजधानी कहाँ पर है? अगरतला में है। और नागालैंड की राजधानी है कोहिमा में, सिक्किम की राजधानी गैंगटॉक में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा शहर कर्क रेखा से सबसे दूर है? तो कौन सा शहर है जो कि कर्क रेखा से सबसे दूर है? यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा भुवनेश्वर। कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है, ये आपको याद रखना है। यहाँ से अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है किस राज्य से होकर गुजरती है, किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है। और साथ ही साथ यहाँ पे पूछा गया है, देखिए भारत में निम्नलिखित में से कौन सा शहर कर्क रेखा से सबसे दूर है? तो इसको बहुत अच्छे से पढ़ लीजिए, कर्क रेखा से क्वेश्चन पूछा जा रहा है आयोग के द्वारा। तो देखिए कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों, कौन कौन से ये राज्य हैं? मिजोरम राज्य है, त्रिपुरा है, पश्चिम बंगाल है, झारखंड है, छत्तीसगढ़ है, मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात। तो ये आठ राज्यों से होकर गुजरती है। क्योंकि भुवनेश्वर कहाँ पर स्थित है? ओडिशा राज्य में स्थित है। याद रखेंगे भुवनेश्वर है ओडिशा राज्य में। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग दिए गए स्थानों में क्या हो जाएगा? भुवनेश्वर जो है ये कर्क रेखा से सबसे अधिक दूर है, क्योंकि उड़ीसा राज्य से होकर नहीं गुजरती है कर्क रेखा, ये आपको याद रखना है। तो रिलेट करके भी आयोग क्वेश्चन पूछ लेता है, तो सभी तरीके से आपको इसको पढ़ लेना है क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हॉर्नबिल महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? ये भी आपका पूछा गया क्वेश्चन है। तो हॉर्नबिल जो महोत्सव है ये किस राज्य में मनाया जाता है? ये मनाया जाता है नागालैंड में। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए हॉर्नबिल महोत्सव नागालैंड में एक दिसंबर से लेकर, एक दिसंबर से लेकर दस दिसंबर के बीच में मनाया जाता है और नागालैंड की राजधानी कोहिमा में मनाए जाने वाले इस त्यौहार का नाम राज्य में पाए जाने वाले रंग बिरंगे पक्षी हॉर्नबिल के नाम पर रखा गया है। हॉर्नबिल एक पक्षी का नाम भी है, तो यहाँ पर पाए जाते हैं रंग बिरंगे पक्षी हॉर्नबिल, जिनके नाम पर इस उत्सव का नाम रखा गया है। और इस त्यौहार का मुख्य उद्देश्य नागा संस्कृति को संरक्षित करना और बढ़ावा देना है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत का संविधान भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति का अधिकार डैश को देता है। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा? देखिए, राष्ट्रपति को। भारतीय संविधान के अनुच्छेद आर्टिकल 76 जो है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर के अनुसार भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति का अधिकार राष्ट्रपति को है। महान्यायवादी भारत का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है और भारत का महान्यायवादी राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत क्या करता है, पद को धारण करता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत का मूल रूप से संविधान डैश द्वारा हाथ से लिखा गया था। तो देखिए, भारत का जो मूल संविधान था वो किसके द्वारा हाथ से लिखा गया था? प्रेम बिहारी नारायण रायजादा के द्वारा लिखा गया था। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। भारत का मूल संविधान, भारत का मूल रूप से संविधान प्रेम बिहारी नारायण रायजादा द्वारा हाथ से लिखा गया था और उनको इसे लिखने में कितना टाइम लगा था? छः माह लगे थे। और संविधान के हर पेज को चित्रों के आचार्य नंदलाल बोस चित्रों से किसने सजाया था? संविधान के हर पेज को चित्रों से सजाया हुआ था। किसने सजाया था? आचार्य नंदलाल बोस ने सजाया था। ये आपको याद रखना है, ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपका। भारतीय संविधान के मूल रूप में क्या किया गया था ये भी आपको पता रहना है। अगला क्वेश्चन देखें, किसी सामान्य वस्तु की मांग में वृद्धि उपभोक्ता की आय में डैश के साथ होती है। तो देखिए, किसी सामान्य वस्तु की मांग में वृद्धि उपभोक्ता की आय में डैश के साथ किसके साथ होती है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा वृद्धि के साथ। किसी सामान्य वस्तु की मांग में वृद्धि उपभोक्ता की आय में वृद्धि के साथ होती है, यानी कि जैसे जैसे उपभोक्ता की आय बढ़ती है वैसे वैसे वस्तु की मांग में भी क्या होती है, वृद्धि होती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जंगल भारत जंगल भारत के संविधान की सातवीं अनुसूची में दी गई है, डैश सूची में सूचीबद्ध है। तो देखिए, जंगल भारत के संविधान की किस अनुसूची में, सातवीं अनुसूची में दी गई है और किस सूची में इसे सूचीबद्ध किया गया है, यहाँ पे आपको करेक्ट कर लेना है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा समवर्ती सूची, ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर है।
और इस विषय पर केंद्र व राज्य दोनों सरकारें कानून बना सकती हैं। अगला देखेंगे, भारतीय संविधान के किस मौलिक अधिकार में कहा गया है कि सभी लोगों को देश का कानून बराबर सुरक्षा प्रदान करेगा। तो देखिए किस मौलिक अधिकार में ये कहा गया है, तो ये मौलिक अधिकार है आपका समानता का अधिकार। ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। भारतीय संविधान के समानता का अधिकार किसमें वर्णित किया गया है, किस अनुच्छेद में? अनुच्छेद 14 से लेकर 18 में समानता का अधिकार वर्णित है और समानता का अधिकार नामक मौलिक अधिकार में कहा गया है कि सभी लोगों को देश का कानून बराबर सुरक्षा प्रदान करेगा और यह अधिकार अनुच्छेद 14 के अंतर्गत समाहित है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने सभी तीन गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था? तो देखिए तीन गोलमेज, सभी तीन गोलमेज सम्मेलनों में किसने भाग लिया था? डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने लिया था। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। पहला गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? 19 जनवरी को हुआ था। बारह बारह से लेकर बारह नवंबर से लेकर 19 जनवरी तक हुआ था। वर्ष कौन सा था? 1930 का ये वर्ष था। तो 12 नवंबर से लेकर 19 जनवरी 1930 को पहला गोलमेज सम्मेलन हुआ था, ये आपको याद रखना है। तो जनवरी होगा तो 31 होगा। उन्नीस सौ बारह नवंबर 1930 से 19 जनवरी 1931 तक पहला गोलमेज सम्मेलन हुआ था। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन की बात करते हैं तो दूसरा जो गोलमेज सम्मेलन हुआ था ये सात सितंबर सात सितंबर 1931 से लेकर 19 दिसंबर 1931 तक हुआ था। और तीसरा जो गोलमेज सम्मेलन हुआ था ये 7 नवंबर 1932 से लेकर 24 दिसंबर 1932 तक हुआ था। तो ये तीनों गोलमेज सम्मेलन आपको याद रखने हैं। 17 नवंबर से लेकर उन्नीस सौ सत्रह नवंबर 1932 से लेकर 24 दिसंबर 1932 तक आपका कौन सा गोलमेज सम्मेलन, आखिरी वाला यानी तीसरा गोलमेज सम्मेलन हुआ था। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी ने कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में भाग लिया था, ये भी याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय अर्थव्यवस्था का मेरुदंड कौन सा क्षेत्र है? तो देखिए भारतीय अर्थव्यवस्था का मेरुदंड है कौन सा क्षेत्र, ये है कृषि क्षेत्र। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। और भारत के आधे से अधिक लगभग तो लगभग पचपन प्रतिशत जो आबादी है तो पचपन प्रतिशत आबादी का भरण पोषण कृषि पर निर्भर है। ये ध्यान रखेंगे, भारत की आधे से अधिक लगभग पचपन प्रतिशत आबादी का भरण पोषण क्या किस पर निर्भर है? कृषि क्षेत्र पर निर्भर है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। और देखिए, औद्योगिक क्षेत्र की प्रगति और उपलब्धि भी कृषिगत कच्चे माल पर ही निर्भर करती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न हिमाचल और डैश के बीच स्थित लंबवत घाटी को दून के नाम से जाना जाता है। तो देखिए, निम्न हिमाचल और डैश किस घाटी के बीच यहाँ पे बताना है, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा शिवालिक। हिमाचल और शिवालिक के बीच में स्थित जो लंबवत घाटी होती है, इसको किस नाम से? दून के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। जैसे कि देहरादून पूर्व में इसे द्वार कहते हैं, ये ध्यान रखेंगे, देहरादून पूर्व में इसे क्या कहते हैं? द्वार कहते हैं, जैसे कि कोट द्वार, हरिद्वार आदि। तो ये आपको याद रखना है, निम्न हिमाचल और शिवालिक के बीच स्थित लंबवत जो घाटी होती है, इनको दून के नाम से जाना जाता है, जैसे कि देहरादून। और पूर्व में इसे किस नाम से? द्वार के नाम से जाना जाता है, जैसे कि कोट द्वार, हरिद्वार। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बहुकोशिका जीव डैश के द्वारा वृद्धि करते हैं। तो देखिए, बहुकोशिका जीव जो होते हैं ये किसके द्वारा वृद्धि करते हैं? कोशिका विभाजन के द्वारा। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, लोक उत्सव हिल यात्रा का संबंध किस जनपद से है? तो देखिए, हिल यात्रा से भी अक्सर क्वेश्चन आयोग के द्वारा पूछा जा रहा है, तो आप सभी लोग इस क्वेश्चन को भी अच्छे से प्रिपेयर कर लें। तो देखिए, हिल यात्रा का संबंध किस जनपद से? पिथौरागढ़ जनपद से है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए, पिथौरागढ़ जनपद के कुमौड़ गाँव में, किस गाँव में? कुमौड़ नामक गाँव में हिल यात्रा लोक उत्सव मनाया जाता है। हिल यात्रा को राष्ट्रीय स्तर पर प्रसिद्धि देने का श्रेय प्रसिद्ध रंगकर्मी मोहन उप्रेती को जाता है। ये भी आपका महत्वपूर्ण पॉइंट है। मोहन उप्रेती जो है इनको श्रेय जाता है। ये मोहन उप्रेती को क्या श्रेय दिया जाता है बताएं? हिल यात्रा को राष्ट्रीय स्तर पर प्रसिद्धि देने का श्रेय दिया जाता है प्रसिद्ध रंगकर्मी मोहन उप्रेती को। अगला क्वेश्चन देखेंगे, चंद शासन के समय कितने प्रकार के राज्य कर एकत्रित किए जाते थे? तो देखिए, चंद शासन काल की अगर हम बात करते हैं तो इनके समय में कितने प्रकार के राज्य कर एकत्रित किए जाते थे? छोटे बड़े मिलाकर 36 प्रकार के कर एकत्रित किए जाते थे चंद शासन काल में। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, गिरिराज चक्र चूड़ामणि की उपाधि धारण करने वाले शासक कौन थे? तो देखिए, गिरिराज चक्र चूड़ामणि की उपाधि धारण करने वाले शासक थे कत्यूरी शासक। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वह परिवर्तन जिसमें कोई नया पदार्थ नहीं बनता, डैश कहलाता है। तो ये परिवर्तन कहलाता है भौतिक परिवर्तन। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अशोक के कौन से शिलालेख में ब्राह्मी लिपि का प्रयोग नहीं किया गया है? तो कौन सा शिलालेख है अशोक का जिसमें ब्राह्मी लिपि का प्रयोग नहीं हुआ है? यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा शाहबाजगढ़ी शिलालेख, जिसमें किस लिपि का प्रयोग किया गया है? खरोष्ठी लिपि का। ये याद रखेंगे, इसमें खरोष्ठी लिपि का प्रयोग किया गया है, ब्राह्मी लिपि का प्रयोग नहीं किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखें, विशाखा दत्त द्वारा लिखित मुद्रा राक्षस कौन सी भाषा में है? तो देखिए मुद्रा राक्षस के लेखक हैं विशाखा दत्त, तो इनके द्वारा लिखित ये पुस्तक है मुद्रा राक्षस। तो ये किस भाषा में लिखी गई है ये बताना है। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? संस्कृत भाषा। विशाखा दत्त द्वारा लिखित मुद्रा राक्षस संस्कृत भाषा की ऐतिहासिक पुस्तक है और इस पुस्तक से चंद्रगुप्त मौर्य के प्रारंभिक जीवन की जानकारी मिलती है। मुद्रा राक्षस में चंद्रगुप्त के लिए वृषल शब्द का उल्लेख किया गया है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक किसे माना जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक माना जाता है लॉर्ड रिपन को। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। देखिए लॉर्ड रिपन का कार्यकाल कब से लेकर कब तक था? 1880 से लेकर अठारह सौ चौरासी तक लॉर्ड रिपन का कार्यकाल था और लॉर्ड रिपन के राज्यकाल का सबसे महत्वपूर्ण कार्य स्थानीय स्वशासन पर सरकारी प्रस्ताव था। लॉर्ड रिपन देश की नगरपालिकाओं को विकसित करना चाहता था, इसलिए लॉर्ड रिपन को भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वर्ष 1918 में उत्तराखंड में किस स्थान पर होम रूल लीग की एक शाखा स्थापित की गई थी? तो देखिए उत्तराखंड के किस स्थान पर होम रूल लीग की एक शाखा स्थापित की गई थी और कब की गई थी पूछा जाए तो 1918 याद रखिए। तो होम रूल लीग की एक शाखा स्थापित की गई थी कब? 1918 में और कहाँ पर की गई थी? देहरादून में। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए उत्तराखंड में होम रूल लीग को विक्टर मोहन जोशी, बद्रीदत्त पांडे, चिरंजी लाल, हेमचंद आदि ने मिलकर चलाया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बुलंद दरवाजा कहाँ पर स्थित है? बुलंद दरवाजा बताना है और ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है पहले भी, तो इसको याद रखेंगे। देखिए बुलंद दरवाजा जो है, परसों एक पेपर मैंने सॉल्व कराया है, तो उसमें जो आपका सामान्य अध्ययन वाला पोर्शन है तो वहीं पे आपको पहले ही नंबर पे ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो आप सभी लोग इस क्वेश्चन को भी अच्छे से तैयार कर लीजिए क्योंकि ये भी आपका रिपीटेड क्वेश्चन है। तो देखिए बुलंद दरवाज़ा जो है ये कहाँ पर, उत्तर प्रदेश राज्य के कहाँ पर स्थित है बताइए? बुलंद दरवाज़ा उत्तर प्रदेश राज्य के फतेहपुर सीकरी में स्थित है। तो वहाँ पे राज्य नहीं पूछा है, वहाँ पर पूछा है फतेहपुर सीकरी। आपको ऑप्शन में मिला था फतेहपुर सीकरी, तो फतेहपुर आपको यहाँ पे करेक्ट कर लेना था, फतेहपुर सिकरी में स्थित है बुलंद दरवाज़ा। तो ये आपको याद रखना है। और इसका निर्माण किसने करवाया था, हो सकता है ये भी पूछा जाए आपसे, तो अकबर याद रखें, अकबर ने इस दरवाजे का निर्माण करवाया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, खजुराहो के मंदिरों का निर्माण करवाया था। तो देखिए ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, खजुराहो के मंदिरों का निर्माण चंदेल शासकों ने करवाया था। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। इन मंदिरों का निर्माण नौवीं सदी के, ध्यान दीजिएगा, इन मंदिरों का जो निर्माण है ये नौवीं सदी के उत्तरार्ध से लेकर बारहवीं सदी के पूर्वार्ध तक हुआ था। और खजुराहो के मंदिर किस शैली में निर्मित किए गए हैं ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो याद रखें खजुराहो के जो मंदिर है ये किस शैली में, नागर शैली में निर्मित किए गए हैं। नागर शैली के ये मंदिर हैं, खजुराहो के मंदिर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, नेपाल भारत के अलावा किस अन्य देश से अपनी सीमा साझा करता है? तो देखिए नेपाल जो है ये भारत के अलावा किस अन्य देश के साथ अपनी सीमा साझा करता है? तो ये देश है चीन देश। भारत के अलावा ये चीन के साथ अपनी सीमा को साझा करते हैं। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। नेपाल की सीमा भारत एवं चीन से लगती है, ये याद रखें। अगला क्वेश्चन देखेंगे, रे टॉमलिंसन को किसका श्रेय दिया जाता है? तो देखिए रे टॉमलिंसन को श्रेय दिया जाता है, किसका दिया जाता है? सबसे पहला ईमेल भेजने का श्रेय दिया जाता है। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखें, I R D A संबंधित है, किससे संबंधित है बताइए? I R D A जल्दी से बताएं जिन लोगों को आंसर आ रहा है। I R D A किससे संबंधित है? तो देखिए I R D A के फुल फॉर्म की अगर हम बात कर, करते हैं तो इसका फुल फॉर्म होता है insure regulatory and development authority, यानी कि बीमा नियामक एवं विकास प्राधिकरण। तो इसको इन शॉर्ट बोला जाता है आई I R D A. तो इसको याद रखेंगे, बीमा बीमा नियामक एवं विकास प्राधिकरण आपने नाम सुना होगा, लेकिन इन शॉर्ट क्या बोला जाता है ये आपको शायद ही पता होगा। तो आप सभी लोग इसको भी ध्यान रखेंगे। और यह बीमा क्षेत्र के विनिमय से संबंधित है। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? भारत के बीमा क्षेत्र के विनिमय से संबंधित है। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पाकयोंग के उद्घाटन से पहले सिक्किम राज्य की राजधानी गैंगटॉक का निकटतम हवाई अड्डा कौन सा था? तो देखिए पाकयोंग के उद्घाटन से पहले सिक्किम राज्य की राजधानी गैंगटॉक का जो निकटतम हवाई अड्डा था ये कौन सा हवाई अड्डा था? ये था बागडोगरा हवाई अड्डा। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। पोक्योंग का उद्घाटन से पहले सिक्किम राज्य की राजधानी गैंगटॉक का ये हवाई अड्डा था, निकटतम हवाई अड्डा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, तुगलक नामा का लेखक है। तो देखिए तुगलक नामा के लेखक बताने हैं, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा अमीर खुसरो। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। तुगलक नामा अमीर खुसरो द्वारा लिखित ऐतिहासिक पुस्तक है, जिसमें खुसरो शाह के विरुद्ध गयासुद्दीन तुगलक की विजय का उल्लेख है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी डैश के प्रति श्रद्धांजलि है। तो देखिए स्टैच्यू ऑफ यूनिटी ये किसके प्रति श्रद्धांजलि है? यहाँ पे आपका राइट आंसर है सरदार वल्लभ भाई पटेल। ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। Statue of unity Sardar Vallabh Bhai Patel के प्रति श्रद्धांजलि है। इसे प्रतिमा का, इस प्रतिमा का जो निर्माण है ये किसके कार्यकाल में हुआ था? इस प्रतिमा का निर्माण देखिए श्री नरेंद्र मोदी से पहले प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्रित्व कार्यकाल में गुजरात के बड़ोदरा शहर में 10 किलोमीटर, गुजरात के बड़ोदरा जो शहर है इससे सौ किलोमीटर, दस नहीं सौ किलोमीटर दूर नर्मदा के किनारे इसका निर्माण कराया गया था। इसकी ऊंचाई है एक सौ बयासी मीटर, जो कि विश्व में सबसे ऊंची प्रतिमा है। ये आपको याद में रखना है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कंचनजंगा विश्व में तीसरा सबसे बड़ा पर्वत डैश के बीच सीमा पर स्थित है। तो देखिए कंचनजंगा विश्व में तीसरा सबसे बड़ा पर्वत किसके सीमा के बीच स्थित है? तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा भारत और नेपाल के बीच सीमा पर स्थित है। कंचनजंगा विश्व में तीसरा सबसे बड़ा, इसकी जो हाइट है वो आठ हजार पाँच सौ छियासी, आठ हजार पाँच सौ छियासी मीटर है। तो कंचनजंगा विश्व में तीसरा सबसे बड़ा पर्वत महान हिमालय श्रेणी में भारत व नेपाल के सीमा के बीच स्थित है। अगला क्वेश्चन देखिएगा। देखिए जिन लोगों ने सेशन को अभी भी शेयर नहीं किया है जल्दी से सेशन शेयर कर दीजिए, क्योंकि काफ़ी महत्वपूर्ण सेशन है और इस चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सभी लोग सब्सक्राइब भी कर लीजिए। अगला देखें, भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस ब के अधीन गठित ग्रामीण क्षेत्रों के लिए स्व सरकार की संस्था कौन सी है? तो देखिए यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पंचायत। ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर है। भारतीय संविधान के भाग नाइन क का अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस ब और दो सौ तैंतालीस ब को क्या बोला जाता है? दो सौ तैंतालीस बी भी आप बोल सकते हैं, और दो सौ तैंतालीस ख त्रिस्तरीय पंचायती व्यवस्था के बारे में प्रावधान करता है। भारतीय संविधान के भाग नौ क का अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस ब, दो सौ तैंतालीस बी, दो सौ तैंतालीस ख त्रिस्तरीय पंचायती व्यवस्था के बारे में प्रावधान करता है, जो कि ग्रामीण क्षेत्रों के लिए स्व सरकार या स्थानीय स्वशासन की संस्था है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सा राज्य भारत में खाद्यान्न का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो देखिए खाद्यान्न का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है बताइए, कौन सा राज्य है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश राज्य। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। भारत की प्रमुख खाद्यान्न फसलें गेहूँ और चावल हैं और सर्वाधिक गेहूँ उत्पादक राज्यों का क्रम है उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और फिर पंजाब। पहले उत्तर प्रदेश, फिर मध्य प्रदेश का स्थान आता है और फिर पंजाब का स्थान आता है, जबकि सर्वाधिक चावल के उत्पादन उत्पादक राज्यों का क्रम कैसे हो जाएगा? पहले पश्चिम बंगाल आएगा, फिर आएगा आपका उत्तर प्रदेश और फिर पंजाब। और इस प्रकार जो क्वेश्चन में दिए गए आपके ऑप्शन हैं, तो इन ऑप्शन में ऐसा राज्य केवल उत्तर प्रदेश ही है जो खाद्यान्न का सबसे बड़ा उत्पादक है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश ही, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इनमें से कौन सी कंप्यूटर प्रोग्रामिंग भाषा नहीं है? तो देखिए कंप्यूटर प्रोग्रामिंग भाषा कौन सी नहीं है, इसका राइट आंसर हो जाएगा C at the rate, option D यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, रेगिस्तान रहित महाद्वीप है। तो देखिए रेगिस्तान रहित महाद्वीप बताना है, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा यूरोप। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। यूरोप रेगिस्तान रहित महाद्वीप है। यहाँ की जलवायु शीतोष्ण कटिबंधीय जलवायु है और पृष्ठ क्षेत्रफल के आधार पर यूरोप जो है ये विश्व का दूसरा सबसे छोटा महाद्वीप है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, एक व्यक्ति अपनी पत्नी से तीन वर्ष बड़ा है और अपने पुत्र से चार गुना बड़ा है। यदि तीन वर्ष बाद पुत्र के पुत्र की आयु पंद्रह वर्ष हो जाएगी तो इस समय पत्नी की आयु कितनी है? तो पत्नी की आयु इस समय कितनी है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी पैंतालीस वर्ष। अगला क्वेश्चन देखेंगे, यदि बीते कल में, बीते कल से पहला दिन परसों बुधवार था तो रविवार कब होगा? तो देखिए रविवार कब होगा ये बताना है, तो आने वाले कल के बाद अगला दिन क्या होगा? रविवार का होगा, यानी कि ऑप्शन सी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, एक घन की तीन स्थितियाँ दी गई हैं, उसके आधार पर यह पता कीजिए कि अंक दो के सामने कौन सा अंक होगा। तो देखिए अंक दो के सामने कौन सा अंक होगा ये बताना है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका छः, अंक दो के सामने होगा छः। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अंग्रेजी अंग्रेजी वर्णमाला में दाईं ओर से उन्नीसवें अक्षर तथा बाईं ओर से चौदहवें अक्षर के मध्य में कौन सा अक्षर होगा? तो कौन सा अक्षर होगा बताइए? ये होगा के अक्षर। अगला क्वेश्चन देखें, लास्ट क्वेश्चन है आज के सेशन का। निम्नलिखित आकृति में वर्ग मनोवैज्ञानिकों को दर्शाता है, त्रिभुज रसायनविदों को दर्शाता है, वृत्त अभिनेताओं को दर्शाता है और आयत माताओं को दर्शाता है। अक्षरों का कौन सा सेट उन माताओं को दर्शाता है जो अभिनेता नहीं है? तो देखिए यहाँ पे करेक्ट आंसर चूज कर लेना है, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। जी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो ओके गाइस, आज के सेशन में इतना ही। आई होप आप सभी को आज का ये सेशन काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आता है तो इस सेशन को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए। हिंदी की क्लास नहीं देखी है शाम पाँच बजे वाली तो आप सभी लोग देख लीजिए, काफ़ी महत्वपूर्ण आज की क्लास है, तो आप सभी लोग देख लीजिए। सभी आगामी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेगी। और अगर आप सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस सेशन को शेयर करते हैं और कम से कम आपके 500 इसमें लाइक्स आते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा कम से कम 2000 व्यू एक दिन के आते हैं, तो आप सभी लोगों को इसकी पीडीएफ प्रोवाइड करवा दूंगी टेलीग्राम ग्रुप पर। तो ज़्यादा से ज़्यादा रीच बढ़ाए आप सभी लोग इस प्रैक्टिस सेट की, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए। तो आप सभी लोगों पे ही डिपेंड है आपको इसकी पीडीएफ चाहिए या नहीं चाहिए। तो पीडीएफ अगर आपको दी गए दिए गए अगर आप दो आपके टू के सब्सक्राइबर हो जाते हैं और 500 कम से कम लाइक रहते हैं तो आपको पीडीएफ तुरंत ही प्रोवाइड मैं करवा दूंगी। तो आप सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए। तो चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।